नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। Sheohar की लड़ाई में एक और उम्मीदवार की एंट्री हुई है। जी हां, Sheohar की सियासी पिच पर एक नए खिलाड़ी की एंट्री हुई है, यानी ritu jaiswal और बाहुबली anand mohan की पत्नी lovely anand के बीच एक और प्रत्याशी आ गया है। अब लड़ाई दिलचस्प और ज़्यादा हो गई है। एक तो पहले से ही Sheohar seat जो है वो हॉट सीट बनी हुई थी, क्योंकि यहां पर बाहुबली anand mohan की पत्नी lovely anand को जेडीयू ने अपना उम्मीदवार बनाया है, यानी एनडीए की प्रत्याशी lovely anand और rjd ने वहां से आईएएस की पत्नी ritu jaiswal को वहां से उतारा है। ritu jaiswal के बारे में आप जानते हैं, rjd के टिकट से विधानसभा का चुनाव भी लड़ चुकी हैं। परिहार सीट से, सीतामढ़ी की परिहार सीट से 2020 के विधानसभा चुनाव में वो लड़ी थी। बहुत कम मार्जिन से उन्हें हार मिली थी। इससे पहले सिंहवाहिनी पंचायत की मुखिया वो बनी और मुखिया रहते हुए उन्होंने बहुत सारे काम किए, जिसका उन्हें इनाम भी मिला और उसी वक्त वो चर्चा में आ गई थी। ritu jaiswal की चर्चा तभी से हो रही है और उसके बाद विधानसभा उन्होंने लड़ा, उसके बाद अब लोकसभा में उनकी एंट्री हुई है और लोकसभा में वो बाहुबली anand mohan की पत्नी के खिलाफ हैं। जी हाँ, Sheohar की ritu jaiswal अब Sheohar में घूम रही हैं, समर्थन उन्हें ज-, अपार मिल रहा है और ऐसे में एक और कैंडिडेट का ऐलान हो गया है। एआईएमआईएम का नाम आपने सुना होगा, असदुद्दीन owaisi की पार्टी है एआईएमआईएम। उन्होंने तीन सीटों पर अपने प्रत्याशियों का ऐलान किया है। ये तीन सीट Sheohar की भी सीट है इसमें, इसके अलावा Sheohar के अलावा दरभंगा है और काराकाट है। दरभंगा लोकसभा सीट से मोहम्मद कलाम को एआईएमआईएम ने उतारा है, वहीं काराकाट से प्रियंका चौधरी को उतारा है और Sheohar लोकसभा सीट से राणा रंजीत सिंह मैदान में होंगे। तो राणा रंजीत सिंह आ गए हैं किसके बीच में? तो ritu jaiswal और lovely anand के बीच में राणा रंजीत सिंह की एंट्री हुई है और अब लड़ाई त्रिकोणीय हो गई है। एआईएमआईएम जिनका गढ़ कोसी और सीमांचल का क्षेत्र है, लेकिन एआईएमआईएम ने कोसी सीमांचल क्षेत्र से एक भी प्रत्याशी नहीं उतारा है। पूर्णिया में भी उन्होंने प्रत्याशी को नहीं उतारा, लेकिन तीन सीट दरभंगा, काराकाट और Sheohar में उन्होंने अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। दरभंगा से मोहम्मद कलाम, काराकाट से प्रियंका चौधरी और Sheohar लोकसभा सीट से राणा रंजीत सिंह होंगे उम्मीदवार एआईएमआईएम के। Sheohar seat के बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं, Sheohar हॉट सीट बनी हुई है क्योंकि यहां पर lovely anand हैं और ritu jaiswal की टक्कर है। यहां पर दोनों के टक्कर के बीच में राणा रंजीत सिंह की एंट्री हुई है। वहीं काराकाट सीट भी चर्चे में है। काराकाट सीट इसीलिए चर्चा में है क्योंकि भोजपुरी के सिंगर और पावर स्टार पवन सिंह ने वहां से चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। खबर है कि बीएसपी सुप्रीमो मायावती से उनकी बात हुई है शुक्रवार को और टिकट उन्हें बसपा से मिल सकता है। बसपा का दामन वो थाम सकते हैं और बसपा के टिकट पर ही वो चुनावी मैदान में होंगे। इससे पहले उन्हें बीजेपी ने आसनसोल से उम्मीदवार बनाया था, पश्चिम बंगाल के आसनसोल से, लेकिन पवन सिंह ने वो टिकट वहां पर लौटा दिया। उसके बाद निर्दलीय चुनाव लड़ने की खबरें आने लगी, लेकिन कल जो मायावती से उन्होंने मुलाकात की है तो अब ऐसा माना जा रहा है, अटकलें तेज है कि पवन सिंह मायावती का दामन थाम सकते हैं, यानी बसपा का दामन थाम सकते हैं और बसपा के टिकट पर ही वो काराकाट चुनावी मैदान में होंगे। काराकाट से एनडीए के तरफ से आरएलएम के प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा हैं, वहीं सीपीआई ने वहां से कैंडिडेट को उतारा है। महागठबंधन की तरफ से लेफ्ट पार्टी सीपीआई ने वहां से राजा राम सिंह कुशवाहा को मैदान में उतारा है। काराकाट की जो सीट है वो कुशवाहा ही वहां से जीतते हुए आए हैं। दो कुशवाहा के बीच में अब राजपूत पवन सिंह की एंट्री हुई है। राजपूत वोटरों का भी एक बड़ा तबका है वहां पर। तीसरे नंबर पर राजपूत आते हैं। सबसे पहले कुशवाहा जाति के लोग हैं वहां पर सबसे ज्यादा, दूसरे नंबर पर यादव समुदाय के लोग हैं और तीसरे नंबर पर राजपूत समुदाय के लोग आते हैं। ऐसे में पवन सिंह ने सोच समझकर काराकाट की सीट चुनी है। वहीं काराकाट पर अब प्रियंका चौधरी एआईएमआईएम की तरफ से उम्मीदवार हो गई हैं, ऐलान हो गया है। तो काराकाट पर भी मामला दिलचस्प है। एक तरफ उपेंद्र कुशवाहा हैं, दूसरी तरफ राजा राम सिंह कुशवाहा हैं, बीच में पवन सिंह हैं और अब एआईएमआईएम की प्रियंका चौधरी मैदान में हैं। वहीं दरभंगा से मोहम्मद कलाम को उम्मीदवार बनाया है एआईएमआईएम ने और Sheohar लोकसभा सीट से राणा रंजीत सिंह को। तो अब देखना होगा कि राणा रंजीत सिंह जो कि एआईएमआईएम से उम्मीदवार हैं Sheohar से, वो ritu jaiswal का खेल बिगाड़ तो नहीं देंगे। तो तीन सीट पर एआईएमआईएम ने उम्मीदवार का ऐलान किया है। दरभंगा, काराकाट और Sheohar से एआईएमआईएम अपने प्रत्याशियों को उतारेगी और प्रत्याशियों के नाम का ऐलान भी हो गया है। दरभंगा लोकसभा सीट से एआईएमआईएम ने मोहम्मद कलाम को उतारा है, काराकाट से प्रियंका चौधरी को और Sheohar लोकसभा सीट से राणा रंजीत सिंह को मैदान में उतारा है। तो अब देखिए आने वाले दिनों में क्या होता है, क्योंकि Sheohar भी हॉट सीट है, काराकाट भी हॉट सीट है। तो काराकाट पर चार उम्मीदवार अब हो जाएंगे और Sheohar से Sheohar में त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिलेगा। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।